दोस्तों भले ही आप इसके बारे में सोचना चाहें या ना चाहें लेकिन ये सच है कि कोई भी दिन हमारी जिंदगी का आखरी दिन हो सकता है आज हम आपको पांच ऐसे लोगों से मिलवाने वाले हैं जिन्होंने अपनी मौत के इस आखरे दिन को बेहत करीब से देखा अकसर कुछ लोग अपने जाब को कुछ ज़्यादा ही सीरियस ले लेते हैं लेकिन अगर मैं इस फोटोगरफर की जगए होता तो अपने जाब को भूल कर अपनी जान बचाने की सोचता दरसल इस नौ सिखिये फोटोगरफर को कार रेसिंग के दौरान फोटोज क्लिक करने का काम दिया गया था जिसने यहाँ अपनी मौत को बेहत करीब से देखा नमर चार कहते हैं कि हर माता पिता की जान उनके बच्चों में बस्ती है लेकिन यहाँ तो खुद पिता की लापरवाही ने अपने बच्चे की जान जोखिम में डाल दी इस वीडियो में दो बच्चे इस कार के इर्द गिर्द खेल रहे थे जिनके उपर किसी ने जरा भी ध्यान नहीं दिया इन में से एक बच्चा कार के आगे के तरफ खिलने लगा जो कि ड्राइवर की नजर में नहीं आया और कुछ ऐसी घटना देखने को मिली बच्चा कार के नीचे से होते हुए सही सलामत बच जाता है पर सोचने वाली बात है कि अगर वो टायर्स के नीचे आ जाता तू क्या होता पहाडों पर से पेराशूट के साथ जम्प लगाना आज की डेट में काफी पुराना स्पोर्ट बन चुका है शायद इसी लिए इस जम्पर ने अपने स्टंट को ज्यादा खतरनाक बनाने के लिए कुछ इस तरह का जुगाड बनवाया यहां जम्पर किसी जिमनास्ट की तरह लोहे के इस डंडे पर घूंटे हुए पहाड पर से जम्प लगाने वाला था लेकिन इसका यह जुगाड थुड़ा कमजोर निकला जम्पर अचानक पहाड पर से नीचे गिर गया उसकी पूरी टीम को लगा जैसे उन्होंने अपने साथी को खो दिया है लेकिन यह व्यक्ती पहाड से नहीं टकराया और उसने होश न गवाते हुए अपने पैराशूट को समय रहते खोल दिया जिससे उसके जान बच गई कई लोग ऐसे होते हैं जो कि एक पॉफेक्ट सेल्फी के लिए कुछ भी कर गुजरते हैं हो सकता है आपका भी कोई ऐसा दोस्त हो इस वीडियो में दिखाई दे रहा ये शक्स एक पहाड की चोटी पर खड़े होकर फोटोज खिचवा रहा था जब इससे भी उसको तसल्ली नहीं मिली तो ये पगलेट इस खड़ी पहाडी चोटी से किसी बंदर के तरह लटक गया जिसको यहां मौजूद उसके दोस्तों ने भी रोकने की कोशिश नहीं की और ये पगलेट सीधे नीचे जा गिरा ऐसे हालात में उसके दोस्तों को लगा जैसे उसका मरना तै है लेकिन कुछ देर बाद पता चला कि वो कुछ मीटर नीचे गिरने के बाद एक पत्थर पर अटक गया है ठीक है इस कार में लगे कैमेरे में आगे चल रहे दो ट्रकों की भिणनत को रिकॉर्ड किया गया है यहां सामने से आकर टकराने वाले ट्रक से ये ड्राइवर आखिर कैसे बच गया इसके बारे में मैं खुद भी नहीं समझ पाया अगर आप समझ गए हो तो कमेंट करके जरूर बताईएगा तो ये थे पांच ऐसे लोग जिनोंने अपनी मौत को बेहद करेंगे करीब से देखा दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेर करें और हमारे चैनल री रिसर्च को सब्सक्राइब करना बिलकुल ना भूलें धन्यवाद